सीट को लेकर, कैसरगंज सीट को लेकर, तो जिस प्रकार BJP रणनीति के हिसाब से हर सीट पर चेहरा बदलने की कोशिश कर रही है, तो ऐसा ये भी हो सकता है कि कैसरगंज सीट से कहीं ना कहीं brijbhusan शरण सिंह का जो टिकट है वो भी कट सकता है।
इसने BJP को कैसरगंज, मुख्य रूप से कैसरगंज को लेकर मझधार में फंसा दिया है। भारतीय जनता पार्टी अब तक देखिए फैसला नहीं ले पा रही है, अब तक कोई स्थिति साफ नहीं हुई है भाजपा की ओर से कि कैसरगंज से Brijbhusan ही उम्मीदवार होंगे, परिवार का कोई सदस्य उम्मीदवार होगा या किसी तीसरे को उम्मीदवारी सौंपी जाएगी। और इसमें कई
का वक्त बचा है कैसरगंज सीट पे, लेकिन अभी भी किसी भी नाम को लेकर चर्चा नहीं है सिवाय Brijbhusan के। आप देखिए सात तारीख को उनके ऊपर, सात मई को एक तरीके से उनके ऊपर कह सकते हैं कि फैसला आने वाला है, लेकिन उससे पहले जिस तरह से BJP के अंदर कैसरगंज को लेकर सन्नाटा पसरा हुआ है और एक खामोशी पसरी हुई है, उदासी है, ये बताता है कि BJP शायद Brijbhusan से आगे नहीं सोच पा रही और ना ही।
लोकसभा चुनाव में दो चरण का मतदान संपन्न हो चुका है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी जो कि 400 सीटें जीतने का दावा कर रही है, कुछ ऐसी सीटें हैं जिन पर अभी तक उम्मीदवारों का ऐलान नहीं कर पाई है। उत्तर प्रदेश की विशेष तौर पर बात करें, जहां 80 लोकसभा की सीटें आती हैं, कैसरगंज लोकसभा सीट से अभी प्रत्याशी का ऐलान नहीं किया गया है। brijbhusan शरण सिंह जो कि उत्तर प्रदेश के गोंडा जिले की कैसरगंज सीट से वर्तमान में सांसद हैं, उनको लेकर महिला बाल खिलाड़ियों के साथ कथित तौर पर यौन शोषण का मामला जो दर्ज किया गया था, उस मामले में अब 7 मई को दिल्ली फास्ट ट्रैक कोर्ट अपना फैसला सुनाने वाली है। ऐसे में क्या brijbhusan शरण सिंह की टिकट कटेगी? क्या brijbhusan शरण सिंह का राजनीतिक करियर अब अंधकार में दिखाई दे रहा है? क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने जो फैसले किए हैं अभी तक, कहीं ना कहीं brijbhusan शरण सिंह को लेकर इस असमंजस की स्थिति में है, क्योंकि उत्तर प्रदेश के गोंडा जिले के आसपास आने वाली 40 विधानसभा सीटों पर brijbhusan शरण सिंह का दबदबा देखा जाता है और इसी जनाधार को भारतीय जनता पार्टी अपने हाथ से निकलने नहीं देना चाहती है। इस पूरे मुद्दे पर चर्चा करेंगे। न्यूज रूम में मेरी मौजूदगी है, तमाम सहयोगियों से जानेंगे। माही मेरे साथ मौजूद हैं। माही, जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने अभी तक कैसरगंज सीट से किसी भी प्रत्याशी का ऐलान नहीं किया है, क्या brijbhusan शरण सिंह की हार का डर या फिर उनके परिवार के किसी अन्य सदस्य को चुनावी मैदान में उतारने की तैयारियां चल रही हैं?
जी बिल्कुल, ऐसा BJP ये लगातार ये दावे करते हुए नजर आ रही है कि अगर brijbhusan शरण सिंह को राहत नहीं मिलती है तो हो सकता है केतकी सिंह या उनके बेटे को टिकट दिया जाए, लेकिन अभी इस तरीके की कोई पुष्टि नहीं हुई है। और brijbhusan शरण सिंह ये बिल्कुल नहीं चाहते कि उनकी पत्नी और बेटे को टिकट दिया जाए, क्योंकि ये अगर brijbhusan शरण सिंह उनकी पत्नी या उनके बेटे टिकट ले लेते हैं तो कहीं ना कहीं brijbhusan शरण सिंह गलत साबित हो जाएंगे और उनको अपनी इमेज का डर है, जिसकी वजह से ये वो इस टिकट को लेते हुए या फिर अपनी पत्नी को भारतीय जनता पार्टी उनको टिकट दे उससे वो बचाते हुए नजर आ रहे हैं।
बिल्कुल अपनी पत्नी को और बेटे को टिकट देने के फेवर में न, दिखाई नहीं दे रहे हैं brijbhusan शरण सिंह, क्योंकि हाईकमान को ये साफ कर चुके हैं कि जिस तरीके से जो तमाम फैसले लिए जा रहे हैं उनको आधार मानते हुए मैं ही लोकसभा का चुनाव लड़ूंगा। ऐसे में 3 मई को नामांकन प्रक्रिया बंद हो जाएगी। कैसरगंज सीट को लेकर के लगातार भारतीय जनता पार्टी असमंजस की स्थिति में बनी हुई है, लगातार चुनाव समिति की बैठकें हो रही हैं। ऐसे में शालिनी से जानने की कोशिश करेंगे। शालिनी, अभी तक brijbhusan शरण सिंह या अन्य किसी को कैसरगंज सीट से चुनावी मैदान में नहीं उतारा गया है, BJP की क्या रणनीति दिखाई देती है?
देखिए दिनेश, जिस प्रकार से अभी तक कैसरगंज सीट को लेकर जो सस्पेंस है वो बरकरार है और अभी तक BJP ने किसी भी उम्मीदवार का नाम सामने नहीं लेकर आए हैं। वहीं अगर बात करें brijbhusan शरण सिंह की तो वो लगातार वो आश्वस्त हैं कि कैसरगंज सीट से कहीं ना कहीं उन्हें ही मैदान में उतारा जाएगा, क्योंकि कुछ समय पहले उनका एक वीडियो भी वायरल हो रहा था जिसमें वो साफ तौर पर ये कहते नजर आ रहे थे कि आपको एक खुशखबरी मिलने वाली है। तो कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि brijbhusan शरण सिंह को ये पता है कि कैसरगंज सीट का जो प्रत्याशी, जो उम्मीदवार होगा वो स्वयं ही होंगे, इसीलिए वो इतने आश्वस्त नजर आ रहे थे और वो इस तरीके के बयान देते हुए भी नजर आ रहे थे। आ, लेकिन दूसरी तरफ अगर बात करें आ, सीट को लेकर, कैसरगंज सीट को लेकर, तो जिस प्रकार BJP रणनीति के हिसाब से हर सीट पर चेहरा बदलने की कोशिश कर रही है, तो ऐसा ये भी हो सकता है कि कैसरगंज सीट से कहीं ना कहीं brijbhusan शरण सिंह का जो टिकट है वो भी कट सकता है।
दागी चेहरों को चुनावी मैदान में ना उतारा जाए जिससे कि पार्टी की साख पर कोई प्रभाव दिखाई दे, और ऐसे में कहीं ना कहीं तमाम जो दागी चेहरे हैं उनको चुनावी मैदान से दूर रखकर भारतीय जनता पार्टी ने इसके संकेत भी दे दिए। अक्षय से जानने की कोशिश करेंगे। अक्षय, जिस तरीके का माहौल अभी दिखाई दे रहा है, विपक्ष लगातार घेरता हुआ नजर आ रहा है कि जो जिनके ऊपर संगीन मामले दर्ज हैं उनको टिकट देने में भारतीय जनता पार्टी या उनको राजनीतिक रूप से आगे बढ़ाने में पूरी मदद कर रही है, लेकिन brijbhusan शरण सिंह को लेकर क्या कोई स्टैंड यहां पर मजबूत स्टैंड लिया जाएगा, क्योंकि गंभीर आरोप उनके खिलाफ लगे हैं।
वाकई में देखिए गंभीर आरोप हैं, बेहद संगीन आरोप हैं और यही कारण है जिसने BJP को कैसरगंज, मुख्य रूप से कैसरगंज को लेकर मझधार में फंसा दिया है। भारतीय जनता पार्टी अब तक देखिए फैसला नहीं ले पा रही है, अब तक कोई स्थिति साफ नहीं हुई है भाजपा की ओर से कि कैसरगंज से Brijbhusan ही उम्मीदवार होंगे, परिवार का कोई सदस्य उम्मीदवार होगा या किसी तीसरे को उम्मीदवारी सौंपी जाएगी। और इसमें कई यहाँ पर कारण अगर टटोले जाए या कहीं की कई संभावना इसके बाद इसके विकल्प के तौर पर आती है, लेकिन यहाँ पर अब आखिर क्या BJP कर सकती है? देखिए यहाँ पर मुख्य कारण तो यही है कि महिला पहलवानों के द्वारा जो संगीन उन पर यौन उत्पीड़न के आरोप लगाए गए थे वो कहीं ना कहीं इसका सबसे बड़ा कारण है कि अब तक उन्हें टिकट नहीं सौंपा। लेकिन अब BJP क्या कर सकती है? अब BJP ये कर सकती है कि एक और नई बात यहाँ पर अब चर्चा में आ रही है कि भारतीय जनता पार्टी कहीं ना कहीं इस बात के इंतजार में थी कि दो चरणों का मतदान उत्तर प्रदेश में निकले, उसके बाद Brijbhusan के परिवार से भी अगर किसी को टिकट देना है तो दिया जाए। इसका कारण ये रहा कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में दो पहले दो चरणों में पश्चिमी उत्तर प्रदेश में चुनाव हुआ, सोलह सीटें उस चुनावों उन चुनावों के अंतर्गत आई और सोलह सीटों पर अगर आप गौर करेंगे तो वहां पर जाट, त्यागी और ब्राह्मण मतदाताओं की अच्छी खासी संख्या मानी जाती है और उन्होंने अच्छी खासी बड़ी संख्या में विरोध brijbhusan शरण सिंह का किया था। अगर आप यहां पर गौर करेंगे तो पहले पहले दो चरण में Brijbhusan या पहले दो चरण का मतदान जब पश्चिम उत्तर प्रदेश में हुआ तो मतदाताओं के मन में अगर Brijbhusan का ख्याल आता तो ये बात जहन में रहती कि BJP ने अब तक टिकट नहीं दिया। लेकिन अब पश्चिम उत्तर प्रदेश के पहले दो चरणों का मतदान गुजर चुका है, जहां पर मुख्य रूप से जाट समाज, उसके अलावा त्यागी समाज और साथ में ब्राह्मण समाज है। अब जाकर के BJP Brijbhusan पर दांव लगा सकती है। हालांकि इसमें एक और बात हरियाणा की कही जा रही है कि हरियाणा में जो जाट समुदाय है और अन्य समुदाय है वो Brijbhusan के काफी खिलाफ है। हरियाणा में विरोध भी brijbhusan शरण सिंह का काफी हुआ था, लेकिन BJP ने सोलह सीटें जो पश्चिम उत्तर प्रदेश की थी वो निकाल दी हैं। अब Brijbhusan को टिकट अगर वो देती है, परिवार के अन्य किसी सदस्य को टिकट देती है तो, तो हरियाणा की जो दस सीटें हैं उन्हें Brijbhusan को टिकट देकर के BJP को कवर करना होगा और BJP कहीं ना कहीं जो सोलह पश्चिम की निकाल दी उसके बाद अब हरियाणा की दस भी कहीं ना कहीं साथ में यहां कवर कर सकती है।
जी बिल्कुल, यहाँ पर हरियाणा को भी टारगेट किया जा रहा है, क्योंकि जो देश के शीर्ष पहलवान जिन्होंने brijbhusan शरण सिंह के खिलाफ यौन शोषण के खिलाफ मोर्चा खोला था, वो हरियाणा से ही आने वाले थे। अमन जी मेरे साथ मौजूद हैं। अमन जी, अभी तक टिकट ना दिया जाना, तीन मई को नामांकन प्रक्रिया बंद हो जाएगी, देखा जाए तो दो ही दिन का वक्त बाकी है, तो क्या ऐन वक्त पर यहाँ पर brijbhusan शरण सिंह या फिर किसी अन्य व्यक्ति को चुनावी मैदान में उतारने की तैयारियां भाजपा कर रही है?
देखिए दिनेश जी, मुझे ऐसा लगता है कोई भी व्यक्ति या कोई भी नेता पार्टी से बड़ा नहीं हो सकता और ये बारंबार BJP में तो कम से कम देखने को मिला है। और जिस तरह से आ, कह सकते हैं कि अमित शाह और पीएम मोदी के आ, कह सकते हैं कि आला कमान जिस तरह से बने हैं, वो जिस तरह से बड़े पदों पर बैठे हैं, उसके बाद तो BJP में कई तरह के अंकुश लगे हैं। चुनाव लड़ने की आप बात देख लीजिए, उसमें भी उम्र तय हो जाती है। इसके अलावा जो बुजुर्ग नेता उनको मार्गदर्शन मंडली में डाल दिया जाता है। ऐसे तमाम सारे सुधार हुए हैं, लेकिन साथ में एक सुधार और भी हुआ है कि जिनकी छवि दागी है या जो बड़बोले बयान देते हैं, गलत बयानबाजी करते हैं, उनको अलग थलग किया जाए। आप देखिए रमेश बिधूड़ी का एग्जाम्पल देखिए, नरोत्तम मिश्रा को देखिए, प्रज्ञा ठाकुर को देखिए, ऐसे ढेरों एग्जाम्पल BJP में देखने को मिल रहे हैं जो लगातार ये साबित कर रहा है कि BJP अब शायद सख्त लहजे में अपनी चीज़ों को कह सकते हैं कि ज़मीनी स्तर पर उतारने की तैयारी में है। लेकिन इन सब के बावजूद Brijbhusan को जब आप देखते हैं तो लगता है कि क्या Brijbhusan जो है पार्टी के नेताओं से भी ऊपर हैं, पार्टी से भी ऊपर हैं। आप देखिए दो दिन का वक्त बचा है कैसरगंज सीट पर, लेकिन अभी भी किसी भी नाम को लेकर चर्चा नहीं है सिवाय Brijbhusan के। आप देखिए 7 तारीख को उनके ऊपर, 7 मई को एक तरीके से उनके ऊपर कह सकते हैं कि फैसला आने वाला है, लेकिन उससे पहले जिस तरह से BJP के अंदर कैसरगंज को लेकर सन्नाटा पसरा हुआ है और एक खामोशी पसरी हुई है, उदासी है, ये बताता है कि BJP शायद Brijbhusan से आगे नहीं सोच पा रही और ना ही देख पा रही, जो अपने आप में कई तरह के सवालों को खड़े करता है कि क्या जो दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी होने का दावा करती है BJP, उसके पास कैसरगंज में Brijbhusan के अलावा कोई दूसरा प्रत्याशी नहीं है। वहीं उनकी पत्नी का नाम निकल कर सामने आता है केतकी का, कि वो चुनाव लड़ सकते हैं, तो क्या ये परिवारवाद नहीं होगा BJP के लिए जो घनघोर विरोध करती है परिवारवाद का? तो ऐसे में BJP के लिए जो स्थिति है वो बहुत ज़्यादा नाजुक बनी हुई है, खासकर कैसरगंज की सीट पे, कि अगर Brijbhusan को टिकट दिया जाता है तब वो फंसते हैं और नहीं दिया जाता तब विपक्षी जो लोग हैं वो उनके ऊपर लगातार जो है सवाल और लगातार जो हमले करते हुए नजर आ सकते हैं। इसीलिए BJP अब तक पूरे मामले पर चुप्पी साधे बैठी है। लेकिन देखिए 2 दिन का वक्त बचा है, तो ऐसे में BJP को कोई ना कोई फैसला तो करना ही पड़ेगा।
बिल्कुल ऐन वक्त पर BJP के लिए ये मुश्किलें आ चुकी हैं कि आखिरकार brijbhusan शरण सिंह को लेकर जो मामला लंबित है, अभी तक कोर्ट का फैसला नहीं आया है, आखिरकार किसको चुनावी मैदान में उतारा जाएगा और कौन भारतीय जनता पार्टी का कैसरगंज लोकसभा सीट से प्रत्याशी होगा। आपकी इस पूरे मुद्दे पर क्या राय प्रतिक्रिया है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। न्यूज रूम से इस खास कार्यक्रम में फिलहाल के लिए इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए SPN9news।